हेलो फ्रेंड्स, Adhishthatri kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी tomato soup की Recipe. मैं इसमें कुछ और चीज़ें नहीं ऐड करूँगी, जैसे कि हम लोग इसे गाढ़ा करने के लिए इसमें अरारोट पाउडर वगैरह मिक्स कर देते हैं। बहुत ही Simplerecipe है और बहुत ही आसान तरीके से आप इसको बना सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार बाज़ार की या रेस्टोरेंट की चीज़ें ही टेस्टी होती हैं, कई बार हम घर में भी बहुत आसान तरीके से अच्छी चीज़ों को बना सकते हैं। तो चलिए Recipe स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिए है मैंने एकदम फ्रेश वाले रेड टमाटर, जिनको मैंने पहले से ही धो करके रखा हुआ था। अब मैं इनको रफली चॉप कर लूँगी। इस सूप में थोड़ी सी थिकनेस लाने के लिए मैंने इसमें गाजर को ऐड किया है। यहाँ पर मैंने एक गाजर ऐड की है। गाजर को भी मैंने यहाँ पर रफली चॉप कर लिया है। अब देखिए टमाटर गाजर तो हमारे चॉप हो चुके हैं। उसके बाद लूँगी मैं एक प्रेशर कुकर और उसमें ये कटी हुई गाजर और टमाटर ऐड कर दूँगी। इसके साथ ही यहाँ पर मैंने इसमें दो गिलास पानी ऐड कर दिया है। ये जो टमाटर मैंने इसमें इस्तेमाल किए हैं वो टमाटर देसी हैं, जो थोड़े टेस्ट में खट्टे होते हैं। तो इसके लिए अब यहाँ पर सूप में थोड़ी मिठास लाने के लिए मैंने दो चम्मच चीनी ऐड कर दी है। इसके साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा चम्मच नमक। अब यहाँ पर मैं इसमें लगाऊंगी तीन सीटी। तीन सीटी इसमें सफिशिएंट रहेंगी फ्रेंड्स। तो देखिए तीन सीटी लगाने के बाद कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब यहाँ पर लिया है मैंने एक बाउल और उसमें छलनी रख देंगे। आप इसको डायरेक्ट बिल्कुल भी मत छानिएगा, क्योंकि देखिए इसमें बहुत सारे हमें बीज नज़र आ रहे हैं। तो हमें करना क्या है मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर लिया है मैंने एक मिक्सी का जार और उसमें इन सबको मैं ऐड कर दूंगी और इसको एक बारीक पेस्ट बना लूँगी। अभी जो बचा हुआ पानी था इसको मैं छान लूँगी। तो देखा ना आपने कितने सारे बीज थे इसमें टमाटर के, जो हमारी सेहत के लिए हानिकारक होते हैं। अब ये जो मैंने पेस्ट बनाकर रखा था इसको मैं छने हुए पानी में ऐड कर लूँगी। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद वापस से हमें इसे छान लेना है फ्रेंड्स। तो एक बर्तन लिया है मैंने जिसके ऊपर छलनी रख दी है। यहाँ पर मैं लूँगी एक स्टेपुला और अब मैं इसकी हेल्प से इसको बिल्कुल ही स्क्वीज़ कर लूँगी। स्क्वीज़ करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से ये सूप नज़र आएगा। आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर इसका कलर आया है, कितने अच्छे टमाटर थे। मैंने इसमें कोई भी कलर ऐड नहीं किया, एकदम नेचुरल कलर है टमाटर का और गाजर का। अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए वापस से पका लूँगी और ऐड कर दूँगी इसमें आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है मैंने। पाँच मिनट होने के बाद मैंने इसमें एक चम्मच के करीब टोमेटो सॉस भी ऐड कर दिया है। जब हम इसमें सॉस ऐड कर देते हैं तो बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला इसमें टेस्ट आ जाएगा फ्रेंड्स। तो इसलिए अगर हो सके तो आप इसमें सॉस ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से इसके लिए ब्रेड क्रम्स भी रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने दो ब्राउन ब्रेड की स्लाइसेस, जिसकी मैंने एजेस को कट कर लिया है। यहाँ पर आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। मेरे पास इस समय यही वाली ब्रेड अवेलेबल थी तो मैंने इसमें ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर लिया है मैंने एक पैन, बटर से मैंने इसको ग्रीस कर लिया है और देखिए यहाँ पर मैं इसको बिल्कुल कुरकुरा होने तक के लिए सेक लूँगी। जैसे भी आपको इसके पीसेस पसंद है, छोटे बड़े, उस तरीके से आप इसको कट कर लीजिएगा।
तो देखिए सूप भी रेडी है और ब्रेड क्रम्स भी रेडी है। तो चलिए सर्व करते हैं। इस सूप का टेस्ट बढ़ाने के लिए ऐड कर दूँगी इसमें थोड़ा सा बटर, स्प्रिंकल करूँगी इसमें थोड़ी सी ब्लैक पेपर, ऐड कर देंगे हमारे बनाए हुए ब्रेड क्रम्स। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारा टेस्टी tomato soup. आप इसको प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिए। Recipe पसंद आए तो फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी कीजिए। तो मिलते हैं जल्दी एक और नई Recipe के साथ। तब तक के लिए have a nice day friends.